इसको माँ में उन तलांग की बाते की और कहा कि जितनमादी को कौन कहता है कि मुखमंत्री है यह बड़ा मुखमंत्री है और आप लोगों को भी एड्रेस किया कि इनको बड़ी तरजी आप दे रहे हैं इनको तरजी देना बंद कीजिए यह मुखमंत्री नहीं इनको कोई इसको कोई अकल नहीं है तो इस तरह से अब पानित किया गया अब भाजबा को धोखा दे करके अब आप राज़त में आए हैं राज़त ने मुखमंती बनाया आप कहां मुखमंती बने हैं आप भी तो इसी तरह से धुलमूल नीति करकर करके फल्टू राम बन करकर करके आज सत्ता में हैं हम अपना मालात पहना करके और हम लोग रिकॉंसायल करना चाहते थे कि वावा हम लोग क्या करें निटीज कुमार को सद्बुधी दें सच के बाद डिल्ली के गड़ जो हम राजधानी है वो राजगाट में भी महत्मागानी के सामने भी हम लोग प्रातना करेंगे कि सबाद पुर्व मुख मंतर जीतरना मांजी को लेकर जो सदन के अंдर बयान दिया था उसके बाद जो है लागातार जीतरना मांजी जो है वहम निटीज कुमार पर कटाज कर रहे थे बयान दे रहे थे tv लेकिन आज वह मूर्ति बना है परतिमा जो बना है वहां मौन धरना के लिए पहुचे थे लेकिन जो है गेट नहीं खोला गया तो जितने भी यहां पर पहुचे थे लोग बिहार बिजेपी के परदेश सद्या समराथ चोधिरी बिहार बिधान सवा के जो नेता प्रीद बिरोधी दल है विजय सिना तो तमा बड़ा सवाल है कि जिस तरीके से बिहार के जो पूर्व मुखमंतरी है जीतरनामा जी उन्होंने कहा है कि हम लोग जो है दिल्ली जाएंगे दिल्ली के जो राजगाट है राजगाट के समीप मातमा गांधी का जो परतिमा है वहां भी हम लोग मौन धरना पर बैठेंगे औ बिहार के मुखमंतरी नितीज कुमार को सद्भुद्धी हो सद्भुद्धी हो उसको लेकर भी हम लोग जो है कामना करेंगे सुनाते उनके पूरे बयान को जीतरनामान जी और समराठ चोदरी क्या कुछ कह रहे हैं को बताना चाहते थे यह हम लोग के भगवान आप अनुसुची जाती जन जाती और महिलाओं के लिए क्या क्या रख दिये हैं क्या क्या नहीं क्या नहीं क्या है लेकिन परतवान में मानिय निकीश कुमार जो बिहार के दुख बनते हैं जो आप लोग जानते हैं और फिर दूसरी बार हमार के ऐसे पास के देखा जो निकीश कुमार से उमर में भी बड़ा है और कर सकते हैं कि उन्होंने 69 में फ्राप किया और जीकन मांजी 66 में डिगरी आउनर्स के साथ आया है काने का मतलब कि कम से कम विखान सवा में चुने हुए छोटे बड़े कोई भी हो सभी बानिये सदस हुआ करते हैं उनके पर्दी आदर सुचक सब्द निदालना चाहिए कि इसकुमार में तुन तलांग की बाते की और कहा कि जीतन मांजी को कौन कहता है कि मुखमंत्री है ये बड़ा मुखमंत्री है और आप लोगों को भी एड़ेस किया कि इनको बड़ी तरजी आप दे रहे हैं इनको तरजी देना बंद कीजिए ये मुखमंत्री नहीं इनको कोई इसको कोई अकल नहीं है तो इस तरह से अपमानित किया गया हम समझते हैं कि वो जीतन मांजी का अपमान नहीं है सभी बिहार और हिंदुस्तान के जो डलिक लोग हैं उनका अपमान होने किया एक राज का मुख मंध्री जो तेरा क्लोर जनता का परतेंजित्व करते हैं और उनके मुखार भिंड से ए सारी बातें जो आई ओर जिस्चित रुप में विशादिये हैं और जितनमाजी क्या बोर रहा था और लोग कहते हैं हमारे और भाजपा के बहें नेता बोलेंगे कि जो आरच्छन समंधी बील लाया और कोटा बढ़ाने की बील लाया अन्पीशन में भी हम लोग साब एक मत से उसको पारित किया समर्थन दिया तो फिर उसमें बिरोज की कौन बात आती है सिर्फ हमने ये कहा कि बावा भीम राव अमबेत कर जब समिधान लागू करने की बात हुई और रच्छन देने की बात हुई तो उन्हें कहा था कि दस बर्सों में समिक्षा होनी चाहिए खुजूर आप 18 बरस बेतित कर दिये आपके छोट बड़े भाई भी 15 बरस मुख मंत्री में रहे आखिर क्यों नहीं इसका समिक्षा हुआ और हम बताते हैं कि 16% कोटा हमको होना चाहिए था अगर आज जात किया जाएगा तो वो 7 या 8% से ज़्यादा नहीं है दूसरी बात हमने बोला कि यहां के जो पदाधिकारी हमारे सिडूल कास्ट के हैं उनके लिए 1971 में ही रोश्टर लागू है और रोश्टर लागू होने को उपरान 16% परमोशन में आरक्षन मिलना चाहिए लेकिन आज हमारे सिडूल कास्ट और सिडूल ट्राइप्स के पदाधिकारियों की गिंती अगर की जाए तो 3.7% उनका अपरते निरित्व है एक-एक सरतावणी में पूरा होगा माननी है मुखमंती जी हमको यह बताए और इसकी समिशा कीजिए इसके लिए आयोग बनाये और कोई कारज करम अपनाए इतने ही कहने पर भरग गए इसको कुछ आता है इसको हमने मुखमंती बनाया हम करते हैं कि आपको भाजपा मिखमंती बनाया आप भाज्बा को धोका दे करके अब राज़त में आए राज़त ने मुखमंती बनाया आप कहा उल्मिक इत्क मुत्त बने हैं और बाज़ते संट्रूक को आप हैंगे वो करेगा चुकि 2014 में चुनाव जब हार गए तो सब जगह से ठूठू होने लगा कि आप रिस्तिफा दो इस्तिफा दो तो इस्तिफा ना दे करके एक इसे मुलाइम आदमी को बनाने का कोशिस किया कि जो वो कहें वो करें और दो महिना तक सच्पूर में हमने किया बाद में आप ही लोग ने कहा कि जीतन मांजी रवारस टेंप है जीतन मांजी रिमोट से चलता है तो फिर हम अपना काम सुरू किया तो उनका पेट में दर्ध हो करने लगा बहुत सारी बातें किया है वह आपके सामने है और आज बावा भीम राव अमवेदकर के चर्णों में अपना मालात पहना करके और हम लोग रिकॉंसायल करना चाहते थे कि बावा हम लोग क्या करें निकिस कुमार को सर्भूधी दें और आज ताला नहीं खोला ग बिहार के दलीट पिश्रावर के लोग महिला लोग नहीं परदास करेंगे और ऐसा नकिये हैं तो हम लोग चट के बार डिली के जो हम राजधानी है वह राजघाट में भी महात्मा गानी के सामने भी हम लोग प्रात्ना करेंगे कि निकिस कुमार कर सद्भूधी दें और ल लग नहीं इसके लिए भी जरूवत पड़ी तो कानूनी करवाई भी हम लोग करने को सोचा है हमें यही कहना है यह लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतलब यह घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबबा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहाँ अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डबबा अलग से लाया हो अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सग अड़े अड़े आप क्यों मुमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined